महराज के पूर ग्रीह मंतरी अनिल देश्मुक को लेकर आर्थर रोड जेल से एक बड़ी अपडेट आ रही है आप सब को पता होगा कि अनिल देश्मुक जो है इनको मनी लॉंडरिंग केस में कुछ टाइम पहले एडी की टीम ने गरपतार किया था और काफी दिनों तक पूछताज करने के बाद इनको जो है कोर्ट के द्वारा यूडिसियल कस्टेडी में भेज दिया गया उसके बाद लगातार इनकी यूडिसियल कस्टेडी जो है एक के बाद एक कोर्ट के द्वारा एक्स्टेंड किया ही जा रहा है अब इन्ही सब चीजों के बीच में एक अपडेट आ रही है जहां पर बताया जा रहा है कि अनिल देशमुक के जो वकील है वो जो है उन्होंने मुंबई हाई कोर्ट पहुँचे थे और मुंबई हाई कोर्ट में उनके दोरा एक याज क्या दाकिल की गई जहां पर उनके दोरा बोला गया कि अनिल देशमुक जो है उनकी एज काफी जादा हो चुकी है जिसकी जासे उनकी हालत बहुत जादा खराब हो चुकी है इस टाइम जेल में जिसको लेकर अब जो है इनके वकील के दोरा बोला गया है अनिल देशमुक की हेल्थ रिपोर्ट म सुनवाई हुई थी और कोट के दौरा जो आर्थर रोड जेल है उसके अधिकारियों को बोला गया है कि जल्द से जल्द अनिल देश्मुक की जो हेल्थ रिपोर्ट है उसको कोट में पेस किया जाए मतलब कि अनिल देश्मुक की पूरी तरह से जांच कराई जाए और पता ल जल्दी सुनवाई की जाएगी ऐसा जो हे कोट के दौरा बोला गया है तो कहीं न कहीं से ये कन्फरम कर दिया गया है कि अनिल देश्मुक की जो हालत है वो जेल में काफी ज्यादा खराब है और इसके पीछे का एक बहुत बड़ा रीजन बताया गया है कि उनकी जो हे एज काफी जादा हो चुकी है वहीं काफी लोग के दौरा ये भी दावा किया जा रहा है कि अनिल देश्मुक चाहते हैं कि उनको जो है किसी भी हालत में उन्होंने जो बेल याज का दाखिल की है डिपाल्ट बेल याज का उसमें उनको जो है ज़मानत दे दिया जाए इसलिए जो है उनके वकील के दोरा इस तरह की बात कही गई है कि उनकी जो है हालत खराब है इसी जिस्से की कोड जो है उनको जो है जमानत प्रवाइट कर दे अब देखते हैं जब कोड की दोरा इस पर फैसला सुनाया जाएगा और साथ में ही जब हेल्थ रिपोर्ड अनिल की कोड में पेस की जाएगी तभी कनफर्म होगा आपका क्या ओपीनियन है इस पर आप अपना ओपीनियन कमेंट बॉक्स में उता है और वीडियो के जाएगा शादा सेयर करें